हेलो किसान दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे गेहूं में पीलापन आने की, यानी अभी जो गेहूं में पीलापन आ रहा है, इस पीलेपन को कम खर्च में कैसे हटाएं जिससे गेहूं हरा हो जाए और सही से ग्रोथ करे। सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं, गेहूं में पीलापन आने के बहुत सारे कारण हो सकते हैं। जैसे हम गेहूं को पहला या दूसरा पानी लगा रहे हैं तो पानी ज़्यादा दिन रुकने की वजह से भी गेहूं पीली पड़ सकती है, क्योंकि जहां ज़मीनें गहरी होती हैं और पानी ठहरने की समस्या ज़्यादा होती है, वहाँ पर भी पानी रुकने की वजह से गेहूं पीली पड़ जाती है। और दूसरा कारण होता है माइक्रोन्यूट्रिएंट्स की कमी के कारण भी गेहूं पीली पड़ सकती है, क्योंकि जब भी हम पानी लगाने के बाद गेहूं में यूरिया डालते हैं और कोई भी माइक्रोन्यूट्रिएंट्स नहीं डालते, जिसकी वजह से गेहूं में हल्का पीलापन आ जाता है, क्योंकि यूरिया से पौधे को नाइट्रोजन तो मिल जाती है, लेकिन पौधों के लिए जो ज़रूरी पोषक तत्व होते हैं वह पौधे को नहीं मिल पाते, जैसे zinc, iron, manganese, magnesium, copper, boron आदि। इन सभी पोषक तत्वों की कमी से भी गेहूं पीली पड़ जाती है। इसलिए मैं आपको बता दूं, जब भी आप गेहूं में पहली या दूसरी खाद डालें तो यूरिया के साथ zink या कोई और माइक्रोन्यूट्रिएंट्स ज़रूर डालें, जिससे गेहूं पीली नहीं पड़ेगी और पौधा सही से ग्रोथ करेगा। और zink डालने के आपको और भी फ़ायदे मिलेंगे, जैसे zink पौधों को फुटाव भी कराएगी और zink से पौधों में क्लोरोफिल की मात्रा भी बढ़ेगी, जिससे पौधा हरा भरा रहेगा और सही से ग्रोथ करेगा। और पौधों को zink देने का दूसरा तरीका, जैसे यदि आप खाद के साथ zink को नहीं डालना चाहते तो आप स्प्रे के द्वारा भी आप zink को पौधों को दे सकते हैं और स्प्रे से आपका खर्चा भी कम आएगा, लगभग 100 से 120 रुपये पर एकड़ के हिसाब से पड़ेगा। यदि गेहूं में zink की मात्रा की बात करें तो आप खाद के साथ मिक्स करके 5 किलो पर एकड़ के हिसाब से डाल सकते हैं। और यदि स्प्रे में देने की बात करें तो 100 ग्राम zink 12 परसेंट को 150 लीटर पानी के साथ मिक्स करके एक एकड़ में स्प्रे करें, इससे भी आपको काफ़ी अच्छे रिजल्ट गेहूं में देखने को मिलेंगे और खर्चा भी बहुत कम होगा। जानकारी सही लगी हो तो वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें, जिससे और किसान भाई भी इस जानकारी का लाभ उठा सकें, क्योंकि हमारी हर वीडियो में अधिक से अधिक की कोशिश रहती है हमारे किसान भाइयों को अधिक से अधिक जानकारी हो, जिससे फसल की पैदावार अधिक हो और फसलों में आने वाला खर्चा कम हो। और अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे आगे आने वाली सही फसलों के बारे में आपको नई नई जानकारियाँ मिलती रहेंगी। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।